नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, पेट की चर्बी तेज़ी से ख़त्म करने के लिए चमत्कारी पाउडर, ध्यान रहे सुबह सुबह इसकी सिर्फ एक चम्मच लेनी है, आपको फ़ायदा मिलने लगेगा। पेट की चर्बी तेज़ी से ख़त्म करने का प्रयोग पहला आइए जान लेते हैं। आधुनिक जीवन शैली के कारण शारीरिक गतिविधि कम हो जाती है। कम शारीरिक गतिविधि के कारण हमारा शरीर मोटा हो जाता है, जिससे वजन बढ़ जाता है और स्वास्थ्य पर हानिकारक प्रभाव डालता है। ये मोटापा अनगिनत बीमारियों का स्रोत होता है या जड़ होता है, जिनमें से कुछ इस प्रकार से हैं, जैसे घुटने का दर्द, मधुमेह, दिल संबंधी बीमारियां और उच्च रक्तचाप इत्यादि। यदि कोई व्यक्ति स्वस्थ जीवन शैली और ayurvedic जड़ी बूटी का पालन करता है तो इससे वजन कम हो सकता है और मोटापे के खराब प्रभावों को कम किया जा सकता है। वजन घटाने के लिए कुछ ayurvedic जड़ी बूटियां हैं जिनका आप पाउडर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। वजन घटाने के लिए दो ayurvedic जड़ी बूटियां आइए जान लेते हैं। सबसे पहले त्रिफला के बारे में। हरित की, विभाती की और अमला की अर्थात हर्रा, बहेड़ा और आंवला नाम की तीन जड़ी बूटियों का एक शक्तिशाली मिश्रण है ये। यह कब्ज कम करने और पाचन में सुधार करने में बहुत प्रभावी है। यह पाचन तंत्र में अवरोधन को साफ करने में भी मदद करता है। इसे विटामिन सी और कैल्शियम का सर्वश्रेष्ठ स्रोत माना जाता है। ये विषाक्त पदार्थों को नष्ट करने और शरीर को पोषण करने में सहायता देती हैं। त्रिफला शरीर से अतिरिक्त वसा साफ करने में भी मददगार है। आप त्रिफला की एक चम्मच हल्के गर्म पानी से प्रतिदिन सुबह लें, इससे आपको लाभ नजर आने लगेगा। इसके अलावा अशोक। अशोक वजन घटाने के लिए प्राकृतिक जड़ी बूटी है। इसके फूल पीले नारंगी रंग के होते हैं। इस पेड़ के सूखे छाल, स्टेम और फूलों में औषधीय गुण मौजूद होते हैं जो बवासीर, मासिक धर्म संबंधी विकार, इसके अलावा जलन को कम करने, कीड़े निकालने, सूजन को कम करने और रक्त की अशुद्धियों को हटाने में मदद करता है। पेट की चर्बी तेजी से खत्म करने का प्रयोग नंबर दो जानिए। बदलती जीवन शैली से आजकल पेट की चर्बी का बढ़ना बहुत ही ज़्यादा इंसानों में पाया जा रहा है। लगभग 60% लोगों को पेट की चर्बी का सामना करना पड़ता है। पेट की चर्बी बढ़ने से वजन बढ़ जाता है और साथ ही साथ पेट की बाहर निकलने की समस्या भी हो जाती है, जिससे उठने, बैठने, शौच करने और भी बहुत सारे कामों में दिक्कत होती है। लेकिन क्यों न कुछ ऐसा तरीका अपनाया जाए जिससे पेट की चर्बी आसानी से कम हो जाए और तरीका भी खुद ही बना लें। तो आज के इस हमारे वॉइस ओवर में आइए इस बारे में हम सभी जानते हैं। इसको यूज करके आप अपने पेट की चर्बी को कम कर सकते हैं। आवश्यक सामग्री नोट कीजिए। तीन चम्मच अलसी का बीज, दो चम्मच जीरा और दो चम्मच अजवाइन चाहिए होगा आपको। बनाने की विधि जान लीजिए। सबसे पहले अलसी के बीज को खूब अच्छे तरीके से दो से तीन मिनट तक गर्म कीजिए। गर्म करने के बाद इसे कुछ समय तक अच्छे से ठंडा कर लेना है। ठंडा होने के बाद इसे खूब अच्छे तरीके से बारीक पीस लेना है। अब तीन चम्मच अलसी के बीज, दो चम्मच जीरा और दो चम्मच अजवाइन को मिक्स करके अच्छे से ग्राइंड करना है तब तक जब तक कि खूब अच्छा बारीक चूर्ण न बन जाए। अब इसको इस्तेमाल कैसे करें, आइए इस बारे में जानते हैं। इस चूर्ण को इस्तेमाल करने के लिए एक चम्मच चूर्ण हल्के गुनगुने पानी के साथ सुबह खाली पेट लेना है आपको, यानी इस चूर्ण को नाश्ते से पहले लेना है। और यदि आप दिन में दो बार लेना चाहते हैं तो सुबह नाश्ते से पहले और शाम को खाने से पहले हल्के गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं आप इसको। और ये कोशिश करें कि पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं। दिन में दो बार यूज करने से पेट की चर्बी जल्दी ख़त्म हो जाएगी। इसे आप कम से कम 10 दिन तक लगातार यूज करें, फिर इसका कमाल देखें। जी हाँ, कोई भी ayurvedic औषधि जब आप प्रयोग में लाते हैं तो थोड़ा सा पेशेंस के साथ कुछ दिनों तक इसका इस्तेमाल करते रहें, फिर आप इसका चमत्कारिक लाभ देखें, क्योंकि ayurvedic औषधि अपना कार्य यानी कि असर दिखाने में थोड़ा सा टाइम लेती है, बट बेहद कारगर साबित होती है ये औषधियाँ। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।